नवश्कार आप सभी का स्वागत है उनली न्यूज नेशन में खबर आ रही है बिहार चुनाव से जुड़ी जी हाँ बिहार चुनाव से पहले चिट्थी बंगाल से पहले जम्मू में बैठा कॉंग्रेस के खैर खववा जी 23 नेता फिर मैदान में जी हाँ आज पूरी खबर हम आपको बताने वाले हैं बस आपसे अनुरोध है खबर में बने रही है और खबर को लाइक शेयर और करते रहे हैं चले चलते हैं पूरी खबर की तरफ कॉंग्रेस की सियासत में कोई पहला मौका नहीं है जब चुनावी सरगर्मी के बीच कि मांग उठाई थी जिसके बाद सियासी भूचाल आ गया था अब वहीं बंगास साहित पांच राज्यों में विधान सभा चुनाओं की सियासिस तपिश के बीच गुलाम नमी आजात की अगुवाई में जीते इस नेताओं में से आठ नेताओं ने जम्मू में बैठक की जि में जीते इस नेताओं की बैठक की टाइमिंग को लेकर कॉंग्रेस ने सवाल खड़े कर रही है गुलाम नमी आजात सहीर जीते इस के आठ नेताओं ने जम्मू में शांती सम्मेलन में भगोवा पगड़ी पहन कर एक तरह से नई हल्चल पैदा कर दी है गुलाम नमी के अ दोवल के इस मंच पर सोनिया और राहूल गांधी की तस्वीरे नदारत थी राचनीती विशलेशन मानते हैं कि यह महर्च संयोग नहीं था बलकि सोची समझी रणनीती के तहट गांधी परिवार के खिलाफ के संकेत है सोनिया राहूल के खिलाफ बिगुल जी हां कॉंग्र आजाद ने अपने समर्थनों के साथ चनिवार को जम्मू से सोनिया राहूल के खिलाफ बिगुल फूग दिया था गांधी ग्लोबल फैमली की और से आयोजिस शान्ती सम्मेलन में कॉंग्रिस के लगातार कमजोर होने की बात कही थी खुलेयाम कहा गया है कि वे हैं तो कॉंग्रिस है सम्मेलन में मंच में यह भी कहा गया कि जब प्रधान मंतरी मोदी आजाद की तारीफ कर सकते हैं तो पार्टी को उनके अनुभवों को लाब लेने में क्या परहिच है लंबे वक्त से बागी तेवर अपना रहे कपिल सिब्बल ने शनिवार को सम्मेलन में कहा कि यह सच बोलने का मौका है और हम सच ही बोलेंगे सचाई तो यह है कि कॉंग्रिस हमें कमजोर होती दिख रही है और इसलिए हम इकठा हुए हैं और पहले भी इकठा हुए थे और खठा होकर हमें इसे मजबूत करना है कपिल सिब्बल के अलावा आनन शर्मा तमाम कॉंग्डेसी नेताओं ने गुलाब नवी आजाद के समर्थन में खुलकर खड़े होने की बात कही आजाद ने पियम मोदी की तारीफ की जिहां वहीं इस घटना क्रम के अगले दिन ही स् की कसीदे पड़े आजाद ने रवीवार को कहा कि उन्होंने बहुत सारे नेताओं की बहुत सी अच्छी अच्छी बाते पसंद आती हैं जैसे कि हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं वो कहते हैं कि मैं बरतन माज़ता था और चाय बेज़ता था सियासी तोर पर हम उनके खिलाफ हैं लेकिन कम से कम असलियत नहीं चिपाते हैं अपने अपनी असलियत चिपाई तो आप एक ख्याली और बनावती दुनिया में रहते हैं सिंगवी बोले बैठक की जगा प्रचार करना चाहिए कॉंग्रेस नेता और राज्यसभा सदर से अभिशेक मनु सिंगवी ने कहा कि जो जो लोग रैली को संबोधित करने जम्मू गए हैं जिनोंने भाशण दिये हैं वे बहुत ही सम्मानित और आदर नियवेकती हैं कॉंग्रेस उन सब की का बहुत आदर करती है और हमें गर्व है कि उनका बहुत लंबा जीवन यानि समय कॉंग्रेस पार्टी में बीता है वे सभी हमारे कॉंग्रेस परिवार के अभिन का हिस्सा है हाला कि उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि कॉंग्रेस पार्टी ये समस्ती है कि जब बाच राज्यों में विधानसबा चुनाव हो रहे हैं जिसमें कॉंग्रेस संघर्ष कर रही है तो जादा उपियुक्त होता है कि आजाद सहीद सभी नेता इन प्रांतों में प्रचार करते और कॉंग्रेस का हाथ मजबूत करते तथा पार्टी को आगे बढ़ाते सचीन इस्ठा कॉंग्रेस के प्रती तभी होती जब ये सभी लोग चुनावी राज्यों में प्रचार कर पार्टी को मजबूत करते जो आखर बोले अक्सरवाद की राजनीति कर रहे है कुछ नेता साथ ही पंजाब प्रदेश में कॉंग्रेस समिती के अध्यक शुशी शुन संगर्ष की राजनीति में शामिलों और आम आदमी की आवाज बुलंद करें साथ ही सुनिल जाकर ने कहा कि राज्यसभा में अराम दायक वातावरंट से दूर जमीन पर उतरकर पार्टी के लिए संगर्ष किया जाना चाहिए उन्होंने कहा कि पार्टी को कि कुछ वरिष् भारत के विचार की रक्षा के लिए लडाई लड़ रहा है आपके क्या राय है हमें कमेंट वॉक्स में जरूर बताए फिलाल खबर में बस इतना ही बने रहें उनली न्यूस नेशिन के साथ बहुत-बहुत धन्यवाद मैं मारस मिस्रा देनियू जोशन का मैनेजिन डिरेक्टर आपके लिए एक ऐसी पत्रिका पहली बाराई है जो सिर्फ सच दिखाएगी क्रिश कानूनों पर मचा है घमासान हो रही है मनगढंत बाते मैं अंकित मिश्राप पढ़िये मेरा आइटिकल इस मैजजीन में फ्रैक के साथ UPSC के एस्पाइरंट समझे हर मुद्दों को गहराई में जाकरके इस नए लेक में आपको मिलेगा नए संसत्भावन के निर्माट से संबंधित सारी जानकारी मैं भी सालिया दो आप तक आप लोगों ने हमें टीबी पे देखा लेकिन अब हमारे लेक आपको दिखेंगे इस मैजजीन में मैं रंजीत प्रसाद रिपोर्टर दर निउज ओसियन हम आपको दिखाएंगे किसान अंदोलन के बीश में जिहादी कार्ण सब्सक्राइब करें ता निउज ओसियन कबरों का समंदर